Hello students, in this last video of this uh, chapter Fundamental of Partnership we will discuss adjustment entry for closed accounts. What does it mean? बच्चों कभी कभी क्या होता है कि पार्टनर्स पार्टनरशिप फर्म के सारे अकाउंट्स हम कंप्लीट कर लेते हैं, हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी बना लेते हैं, profit and loss appropriation account भी बना लेते हैं, बैलेंस शीट भी बना लेते हैं। बाद में हमें पता चलता है कि कोई transaction left to be taken into account, like interest on drawing तो दिया ही नहीं पार्टनर, लिया ही नहीं पार्टनर से, या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो पार्टनर्स को दिया ही नहीं profit and loss appropriation account में, या सैलरी देना भूल गए, या कमीशन देना भूल गए, या प्रॉफिट किसी गलत रेशो में बांट दिया, तो और हम अकाउंट बना चुके हैं, और जब हम अकाउंट्स बना चुके हैं तो फिर से दोबारा अकाउंट बनाने में एक बहुत लंबा प्रोसेस चला जाता है। तो हम ऐसे केस में हम क्या करते हैं, एक पास एक एडजस्टमेंट एंट्री करते हैं। एडजस्टमेंट एंट्री से हम ये देखते हैं कि जो हमारी गलती हुई है, जो interest on capital, interest on drawing, salary, commission, ये जो हमारा छूट गया है, इसकी वजह से किसी पार्टनर को ज़्यादा पैसे चले गए होंगे और किसी पार्टनर को कम गए होंगे। तो जिस पार्टनर को ज़्यादा पैसे चले गए चले गए हैं उससे हम उसकी कैपिटल अकाउंट से निकाल करके जिस पार्टनर को पैसे कम गए हैं उसको हम क्रेडिट कर देते हैं, ट्रांसफ़र कर देते हैं, और हमारी एडजस्टमेंट एंट्री से सारे जो एरर है वो रेक्टिफाइड हो जाता है, हमें दोबारा से अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं होती। फिर बता रहा हूँ कि अगर कोई गलती रह जाती है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग या सैलरी या कमीशन या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अगर हम profit and loss appropriation account में लगाना भूल जाएं और अकाउंट्स को क्लोज़ कर दें तो अकाउंट्स को दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं होती। हम ये देखते हैं कि इस गलती की वजह से किस पार्टनर को ज़्यादा पैसे चले गए और किस पार्टनर को कम पैसे चले गए। जिसके ज़्यादा पैसे चले गए हैं उससे पैसे लेके हम जिसको कम गए हैं उसको दे देते हैं हम कैलकुलेट करके, तो हमें दोबारा अकाउंट नहीं बनाने पड़ते हैं, हम कैपिटल से ही एडजस्टमेंट कर देते हैं। जिस पार्टनर को ज़्यादा पैसे चले गए हैं उसकी कैपिटल को डेबिट कर देते हैं, मतलब कैपिटल से निकाल लेते हैं, और जिस पार्टनर को कम पैसे गए हैं उसको हम दे देते हैं, उसकी कैपिटल में डाल देते हैं, मतलब कैपिटल को हम क्रेडिट कर देते हैं। Okay, now take one example. Uh, suppose A and B are partners in the ratio three is to two. Uh, their capitals are, the capitals are A 5 lakh and B 2 lakh. Interest on capital at the rate 12% per annum is Omitted to be provided. A B partner हैं थ्री इज टू टू, उनकी कैपिटल्स हैं ए की फाइव लैक्स, बी की two lakhs. Interest on capital उनको देना था twelve percent per annum, but omitted to be provided, omitted to be recorded, नहीं लगाया, लगाना भूल गए, profit and loss appropriation account बना दिया, कैपिटल अकाउंट बन गए। तो अब हम इसको कैसे करेंगे? हम क्या करते हैं बच्चों, एक स्टेटमेंट ऑफ कैपिटल बनाते हैं। क्या बनाते हैं? स्टेटमेंट ऑफ कैपिटल। लाइक दो पार्टनर हैं, दो की स्टेटमेंट बनाएंगे। ए, ये ए का एक स्टेटमेंट बना रहे हैं, ये डेबिट साइड है कैपिटल अकाउंट का, क्रेडिट साइड है। ये बी का बना रहे हैं, ये डेबिट साइड है बच्चों, ये क्रेडिट साइड का। ठीक है, अब हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लगा बना, बनाते हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ए का फाइव थाउ-, फाइव लैक्स है और रेट है ट्वेल्व परसेंट, तो फाइव लाख का ट्वेल्व परसेंट हुआ सिक्सटी थाउजेंड। तो sixty thousand interest on capital A को नहीं दिया। अब आपने कैपिटल अकाउंट बनाए हैं और कैपिटल अकाउंट में आपने देखा होगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किस साइड में लिखते हैं, कैपिटल अकाउंट के बाई साइड में, by interest on capital, credit side में। तो ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमने निकालना है और उनको क्रेडिट में दे देना है। फाइव लैक्स ट्वेल्व परसेंट सिक्सटी थाउजेंड, ये क्रेडिट साइड है। ए को sixty thousand interest on capital देना था, नहीं दिया, भूल गए, दे दीजिए, क्रेडिट में आपने लिख दिया। ठीक है, अब बी का निकालिए। बी की कैपिटल है टू लैक्स और उसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से कितना बन गया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तो ये बन गया आपका ट्वेंटी फोर थाउजेंड। उसको कैपिटल अकाउंट की क्रेडिट साइड में डाल दीजिए, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो होता है वो पार्टनर की कैपिटल अकाउंट की क्रेडिट साइड में ही लिखा जाता है। अब देखो बच्चों, ए को sixty thousand interest on capital भूल गए थे देना, क्रेडिट में लिख दिया। बी को ट्वेंटी फोर थाउजेंड भूल गए थे देना, क्रेडिट में लिख दिया। अब करना क्या है, अब इसका टोटल कर लीजिए, sixty thousand plus twenty four thousand that is eighty four thousand. अब ये एट्टी फोर थाउजेंड जो है, ये अगर इन दोनों को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के तौर पे नहीं मिला तो कहाँ गया बच्चों, वो प्रॉफिट में चला गया है। तो इसको प्रॉफिट से निकाल लेना है। प्रॉफिट में किस रेशो में गया होगा, थ्री इज टू टू, क्योंकि उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या है, थ्री इज टू टू। तो इस एट्टी फोर थाउजेंड को थ्री इज टू टू के रेशो में वापस ले लीजिए। ठीक है, तो ये बन गया आपका, ए का कितना बन गया, six, eighty four thousand into three by five, ये बन गया fifty thousand four hundred. B का, बी के प्रॉफिट से भी निकाल लो। देखो प्रॉफिट एंड लॉस जो प्रॉफिट होता है वो हम क्रेडिट में लिखते हैं, क्योंकि पार्टनर्स को जब प्रॉफिट देते हैं तो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम लिखते हैं profit and loss appropriation account. अब उनसे ये पैसा वापस ले रहे हैं हम लोग, तो डेबिट में लिखेंगे, ठीक है। अब बी का कितना बना, एट्टी फोर थाउजेंड, दोनों का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, प्रॉफिट में चला गया था, प्रॉफिट से वापस लेना है। बी का शेयर क्या है, two by five into two by five, that is the thirty three thousand and six hundred, thirty three thousand and six hundred. हमने क्या किया, एक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाला, उसको क्रेडिट में डाल दिया, बी का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाला, उसको क्रेडिट में डाल दिया, और दोनों का टोटल किया तो sixty plus twenty four eighty four thousand बनता है। और इस ये एट्टी फोर थाउजेंड अगर इन दोनों को नहीं मिला इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के तौर पे तो कहाँ गया, ये चला गया प्रॉफिट में। तो प्रॉफिट से निकाल लेते हैं, प्रॉफिट में कैसे गया होगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में गया होगा। रेशो क्या है, three two two, three two two में निकाल लीजिए। एटी फोर थाउजेंड तो ए को कितना गया होगा, एटी फोर का थ्री बाई फाइव गया होगा, कितना बनता होगा, फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड निकाल लिया, डेबिट साइड में लिख दिया। बी को कितना गया होगा, एटी फोर का two by five, thirty three thousand six hundred, ये उससे ले लिया, उससे ले लिया मतलब हमने डेबिट में लिख दिया। अब इस डिफरेंस की एंट्री पास कर दीजिए, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड डेबिट और क्रेडिट में कौन सी बड़ी है, क्रेडिट बड़ी है, कितनी बड़ी है, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड क्रेडिट, ऐसे लिख दीजिए क्रेडिट। <coughs> अब बी का देखेंगे, डेबिट क्रेडिट में कौन सा बड़ा है, डेबिट बड़ा है, कितना बड़ा है, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड बड़ा है। मतलब इस गड़बड़ से क्या हुआ कि ए को नाइन्टी सिक्स हंड्रेड ज़्यादा चला गया और बी को नाइन्टी सिक्स हंड्रेड कम चला गया। तो एंट्री हमने ए से लेके बी को दे देना है, ए को डेबिट देखो, सॉरी ए को कम पैसे गए हैं से नाइन्टी सिक्स हंड्रेड सॉरी, और बी को नाइन्टी सिक्स हंड्रेड ज़्यादा चले गए हैं। तो बी एंट्री बन गई B's capital account debited to A's capital account ninety six hundred, ninety six hundred, इसको बोलते हैं एडजस्टमेंट एंट्री। ये हमने एक एंट्री से सारी गड़बड़ ठीक कर दी है, ठीक है। ये जिस पार्टनर को ज़्यादा गए हैं उसे ले लिए वापस, उसकी कैपिटल डेबिट कर दी, और जिस पार्टनर को कम गए हैं उसको पैसे दे दिए, उसकी कैपिटल हमने क्रेडिट कर दी। ओके, अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भूले हों, सैलरी भूले हों या कमीशन भूले हों, same treatment. Interest on capital, salary, commission जो भी है उसको निकालो, कितना कैलकुलेट करके निकालो, कितना बनता है उसको क्रेडिट में डालो, उसका टोटल करो और टोटल को प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में डेबिट में डाल दो, डिफरेंस की एंट्री पास कर दीजिए, क्वेश्चन निकल जाएगा। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का केस जो है वो अपोजिट होता है। अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लगाना भूल जाएँ, है ना, मान लीजिए ए बी पार्टनर हैं और उनका रेशो है equal one is to one, है ना। और ए की ड्राइंग्स है टेन थाउ-, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है टेन थाउजेंड और बी का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है टू थाउजेंड। अब ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ए की टेन थाउजेंड और बी की टू थाउजेंड लगाना भूल गए थे, अकाउंट क्लोज कर दिए। अब हमें इसकी पा-, एक सिंगल एडजस्टमेंट एंट्री पास, पास करनी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, वही स्टेटमेंट ऑफ कैपिटल बनाएंगे। ये ए और ये बी, ये डेबिट साइड और ये क्रेडिट साइड, ये डेबिट साइड और ये क्रेडिट साइड। अच्छा, अब मुझे बताइए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ए का टेन थाउजेंड है, interest on drawing capital account में हम कहाँ लिखते हैं, डेबिट में लिखते हैं। तो ये कैपिटल अकाउंट ही तो बन रही है, स्टेटमेंट ऑफ कैपिटल अकाउंट है, बन रहा है ना। तो ए का निकालो टेन थाउजेंड, डेबिट में डाल दीजिए, ठीक है। और बी का कितना बना टू थाउजेंड, डेबिट में डालते हैं, डेबिट में डाल दीजिए। टोटल कितना बन गया, टोटल बन गया इनका ट्वेल्व थाउजेंड। कितना बन गया, टेन ए का, बी का टू, ट्वेल्व थाउजेंड। अब ये ट्वेल्व थाउजेंड अगर इन पार्टनर से नहीं लिया तो क्या हुआ, <coughs> जब इनसे नहीं लिया तो अब लेना है, और लेना है तो बारह हज़ार रुपये फर्म के अंदर और आएगा, और आएगा तो कहाँ जाएगा ये, ये जाएगा पार्टनर्स को प्रॉफिट के तौर के बंट के जाएगा, क्योंकि हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिखते हैं profit and loss appropriation account की क्रेडिट साइड में भी, और उसके ऊपर हमने नेट प्रॉफिट लिखा होता है तो वो बंट के प्रॉफिट में जाता है। तो इसका हमने टोटल करना है बारह हज़ार, और बारह हज़ार को हमने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में पार्टनर्स को दे देना है। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, वन इज टू वन, बारह हज़ार मतलब आधा आधा, छः हज़ार ए को देंगे और छः हज़ार बी को देंगे। एंट्री डिफरेंस करिए, ए डेबिट बढ़ी है क्रेडिट, डेबिट चार हज़ार ए बढ़ा है और इधर बी का क्रेडिट बढ़ा है चार हज़ार। एंट्री बन चुकी है। एज ए डेबिट बढ़ा है तो डेबिट में लिखना है A's capital account debit to B capital account four thousand. अब देखिए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की जो एंट्री होती है वो बिल्कुल अपोजिट होता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का। यहाँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमने निकाला और क्रेडिट में डाला, उसका टोटल किया, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डेबिट में डाला और डिफरेंस की एंट्री पास कर दी। लेकिन इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में हमने क्या किया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाला या जो क्वेश्चन में दिया हुआ था what ever is, वो हमने डेबिट साइड में डाला क्योंकि interest on capital capital account के डेबिट में ही डालते हैं। उसका टोटल किया बारह हज़ार बना, दस हज़ार और दो हज़ार, और उसको प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में क्रेडिट में डाल दिया सिक्स थाउजेंड एंड सिक्स थाउजेंड। फिर डिफरेंस की एंट्री वैसे पास कर दी और हमारा एंट्री पास हो गई A's capital account debited to B's capital account. तो ये है बच्चों हमारा पास्ट एडजस्टमेंट एंट्री। अब आप इस तरह के करीब दस क्वेश्चन करके ग्रुप में होम असाइनमेंट शो करेंगे सभी। Okay, and about this chapter is almost over now. कोई क्वेरी होगी तो आप ग्रुप में क्वेश्चन डालकर पूछ सकते हैं या पर्सनली भी फ़ोन कर सकते हैं। Till then thank you.